Good morning seventh class. हम लोग फोर्थ चैप्टर पढ़ रहे थे सिविक्स में, सिविक्स में गवर्नमेंट इन स्टेट्स। इसमें आज हम पढ़ेंगे द चीफ मिनिस्टर यानी मुख्यमंत्री। शुरू करते हैं। After the governor comes the chief minister of the state. तो गवर्नर के बाद में चीफ मिनिस्टर आते हैं, सीएम जो होते हैं किसी राज्य के, वो keeps the governor updated about the various developments in the state. जो राज्यपाल को यानी गवर्नर को अपडेट रखते हैं किसके बारे में, various developments in the state. राज्य में अलग-अलग जो विकास होता है, जो चीज़ें होती है, उनके बारे में उनको अपडेट रखते हैं। His position as chief minister is similar to that of prime minister in the central government. जैसे कि केंद्र सरकार में जो प्रधानमंत्री होते हैं, वही बिल्कुल स्थिति मुख्यमंत्री की राज्यों में होती है। Chief minister is the head of the state legislature and the council of ministers. मुख्यमंत्री जो राज्य विधानमंडल होता है, ठीक है, उसके क्या होते हैं, वो चीफ होते हैं, ठीक है, हेड होते हैं, and the council of ministers. और वो क्या होते हैं, जो विधान परिषद होती है, जिसको काउंसिल ऑफ मिनिस्टर, सॉरी, जो मंत्रिमंडल होता है, उसके भी वो हेड होते हैं। He she is also responsible for the success of the government. सरकार की सफलता के लिए मुख्यमंत्री जिम्मेदार होते हैं। He she allocates departments to the state council of ministers. और वो क्या करते हैं, जो राज्य मंत्री परिषद होती है उसको वो डिपार्टमेंट अलॉट करते हैं। यानी जैसे हम जानते हैं ना कि ये हो, हम होम मिनिस्टर हैं, ये एजुकेशन मिनिस्टर हैं, ठीक है, इस तरह से डिपार्टमेंट्स उनको दिए जाते हैं। And presides over the meetings of the cabinet and council of ministers. तो जो मंत्रिमंडल और मंत्रिपरिषद होती है उसकी मीटिंग्स को प्रिसाइड करते हैं, उसकी अध्यक्षता कौन करते हैं, चीफ मिनिस्टर करते हैं। टेन्योर, कार्यकाल कितना होता है मुख्यमंत्री का? The chief minister and his council of ministers normally function for a term of 5 years. तो मुख्यमंत्री और उनकी जो मंत्रिपरिषद होती है मुख्यतः 5 साल के लिए काम करते हैं। However, if the government loses majority in the state legislative assembly, अगर सरकार राज्य विधानसभा में अपना बहुमत खो देती है, the government falls earlier than its term. तो अपने इस निर्धारित 5 साल के टेन्योर से पहले भी वो गिर जाती है सरकार। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया क्या है, यानी योग्यता का क्या परिमाण है? अ सिटीजन ऑफ इंडिया, एक भारत का नागरिक होना चाहिए मुख्यमंत्री बनने के लिए। Member of the state legislature, और राज्य विधानमंडल में से या तो विधानसभा या विधान परिषद दोनों में से किसी एक का सदस्य होना ज़रूरी है। If the person elected as chief minister is not a member of the legislature, यदि जो व्यक्ति मुख्यमंत्री चुना गया है वो राज्य विधान विधानमंडल का सदस्य नहीं है, then he she must not become must become a member within six months, तो उसको छः महीने के अंदर उसका सदस्य बनना पड़ेगा। Of twenty five years of age, उसकी उम्र कम से कम पच्चीस वर्ष होनी चाहिए। अब हम powers and functions of the chief minister पढ़ेंगे। The chief minister is the real head of the state. राज्य का वास्तविक जो अध्यक्ष होता है कौन होता है? मुख्यमंत्री होता है। The main functions of the chief minister are, और मुख्यमंत्री के जो प्रमुख कार्य होते हैं वो कौन कौन से हैं ये दे रखे हैं। To advise the governor on the point of on to advise the governor on the appointment of minister. किसी मंत्री को अपॉइंट करते समय क्या कर, करता है वो? गवर्नर को सलाह देता है। कौन? मुख्यमंत्री। To preside over the cabinet meetings and distribute portfolio among ministers. जो कैबिनेट की मीटिंग्स होती है, ठीक है, मंत्रिमंडल की जो बैठकें होती है, उनकी अध्यक्षता करता है मुख्यमंत्री और अपने मंत्रियों के बीच में पोर्टफोलियो डिस्ट्रीब्यूट करता है, यानी उनको क्या पद दिया जाएगा ये कौन निर्धारित करता है? मुख्यमंत्री निर्धारित करता है। To retain charge of some portfolios if needed. यदि अगर किसी पद को खुद ही संभालना है, यदि किसी डिपार्टमेंट को खुद अपने पास ही रखना है तो उसका चार्ज भी वो अपने पास रख सकता है। ये पावर भी मुख्यमंत्री के पास होती है। रिटेन नहीं रखना, चार्ज यानी उसका कंट्रोल ऑफ सम पोर्टफोलियो यानी जो पद हैं, जो डिपार्टमेंट्स हैं, उनके अपने पास वो रख सकते हैं। ठीक है, तो ये हमने क्या पढ़ी? Powers and functions of chief minister. इसके पहले हमने क्या पढ़ा? चीफ मिनिस्टर का कार्यकाल क्या होता है, टेन्योर क्या होता है, उनकी एलिजिबिलिटी क्या है, ये सब हमने पढ़ लिया। इसमें मैंने आपको अंडरलाइन करवा दिया है, आप इसको अपनी नोटबुक में लिखेंगे और नोट्स बनाकर इसको लर्न करेंगे। अगले जो क्लास होगी उसमें हम स्टेट लेजिस्लेचर पढ़ेंगे, यानी राज्य जो विधानमंडल होता है उसमें किस तरह से सरकार बनती है, कैसे चलती है। तो मिलते हैं अगली क्लास में, तब तक के लिए बाय एवरीवन।